नहीं रहती ना, बहुत लोग का रोज़गार चल जाता है। लिपस्टिक के लिए, चूड़ी के लिए, चूड़ियाँ देखते रहती हैं सर खटल कि नहीं। समझ में आ गया कि नहीं? आपकी जब शादी हो जाएगी ना, आपकी शादी हो जाएगी और शादी के तीन चार साल बाद, ज़्यादा नहीं, तीन चार साल के बाद, अगर आपने अपनी मम्मी को कुछ ले आके दे दिए, सपोज़ कीजिए कि मम्मी को कोई कपड़ा दे दिए या अपनी बहन को कोई सामान दे दिए, ले बबनी ये तू मोबाइल ले ले, और उसको दे के जैसे आए, एक घंटा के अंदर अंदर आपकी पत्नी कहेगी हमको साड़ी नहीं है, है नहीं है, झुमका खरीदवा दीजिए, बेटिया के नाम पे एलआईसी करा दीजिए, बेटवा का फिक्स डिपॉजिट कर दीजिए, कुछ कीजिए, लेकिन यहाँ पे मतलब भाई साहब तू उसको ना चूड़ी का ज़रूरत है, ना झुमका की ज़रूरत है, ना बेटी का एलआईसी करा, उसको ये देखल नहीं जाएगा ससुरा तू हमरा ओकरा कैसे दे दिया, अपनी बहनिया को, महतारी को कैसे दिया। यहाँ पर बहुत बवाल हो जाता है। ये हम आपको कैसे बता रहे हैं, कैसे बता रहे हैं हम आपको ये बात। मेरा जो ऑपरेटर है वो अब वो बहन की शादी के लिए ना दहेज में कुछ मोटरसाइकिल वगैरह दिया जाता है ना, तो ये सब काम के लिए दहेज के लिए पिताजी को एक लाख रुपए शायद दे दिया था कि बहनिया बहन की शादी है, बबनिया के लिए कुछ कीजिए। अब वो कर औरतिया करेगी ना, बेटिया के नाम पे जमा कराइए और ना तो हम नैहर चल जाएँगे। अच्छा, हमको समझ में नहीं आता, पति से गुस्सी आती है तो नैहर किसके पास भागती है, नहीं समझ में आता है। समझ गया? हद है भाई। ऐसा लगता है ना कि जैसे बेटिया का ब्याह हुए खुद करेगी। अरे भाई, बेटी की शादी कहाँ करनी है, कैसे करनी है, इज़्ज़त से करना है नहीं, ये बाप के कंधे की ज़िम्मेदारी होती है। अगर बाप मजदूर भी रहेगा ना तो अपनी बेटी की शादी बड़ा धूमधाम से कोशिश करेगा। इसलिए आप सबसे हम हाथ जोड़ के कहते हैं कि अगर किसी की बेटी की शादी में जाइएगा ना तो इतना अड़च के मत खा लीजिएगा कि खाना घट जाए और उस बाप की बेइज्जती हो जाए, क्योंकि जो बाप होता है ना, बहुत यार लोग कहते हैं ना हम लूट गए, हम वो गए, यार किसी बाप से पूछो ना, उसका दहेज का पैसा भी चला गया, उसकी लाडली सी बेटी भी चली गई, उसका तो सब चला गया, और उसके बाद भी उसको बात सुनना पड़ता है। ये सब चीज का आप लोग ध्यान दीजिएगा। दो पैर पे चलना मानव की पहचान नहीं होती है, इंसान की पहचान होती है insaniyat. दूसरे का तकलीफ से अगर आपकी आँखें नहीं भर जाती हैं तो आप आदमी के रूप में चलते फिरते एक दानव हैं। फिर आप में और जानवर में केवल और केवल इस बात का फर्क है कि आप दो पैर पर चलते हैं और अपनी बातों को कह लेते हैं, और जानवर में आप में कोई फर्क नहीं है। तो थोड़ा समझिएगा यार इस सब चीजों को। पढ़ा जो लड़का है तो उसको तो नौकरी मिलबे करेगा। insaniyat रखिएगा बाबू हमेशा इस चीज को, किसी दूसरे से जलन मत रखिएगा, क्योंकि भगवान आपके लिए रखा हुआ है, वो उससे छीन नहीं सकता है। कोई आपके थाली में से छीन सकता है, नसीब से तो किसी की बाप की हैसियत नहीं जो छीन सकता है। इसलिए हमेशा याद रखिए, जलन जरतुआ ही नहीं।